हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे dhruv yatra kahani ka uddeshya। पिछली वीडियो में हमने dhruv yatra kahani का सारांश पढ़ा था, जो कि आप में से बहुत से बच्चों ने याद भी कर लिया होगा, लेकिन बहुत से बच्चे जो हैं सारांश लंबा होता है इसलिए उसको याद नहीं करना चाहते। वो चाहते हैं कि एक शॉर्ट फॉर्म में, संक्षेप में कोई चीज़ मिल जाए। तो आप उद्देश्य को तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये प्रश्न अथवा में आते हैं, तो आप उद्देश्य पूछा जाता है एग्जाम में, तो इसको भी आप लिख सकते हैं। ये छोटा होता है लेकिन इसकी जो भाषा होती है वो थोड़ी सी अन्य जैसे उससे कठिन होती है इसकी भाषा, तो इसको आप तैयार कर सकते हैं। इसको किस प्रकार से लिखेंगे, सबसे पहले आप लिखेंगे लेखक। तो dhruv yatra kahani जो है इसके लेखक हैं श्री जैनेन्द्र कुमार जी। मुख्य पात्र राजा रिपुदमन बहादुर, गौण पात्र उर्मिला मारुति। ठीक, अगर आपने पढ़ी होगी कहानी, सारांश पढ़ा होगा, मैंने वीडियो बनाया, तो आपको ये सब पता होगा। उसके बाद आप लिखेंगे कथावस्तु। कहानी की कथावस्तु में जैनेन्द्र जी ने एक सुसंस्कारित युवती के उत्कृष्ट प्रेम की पराकाष्ठा को दर्शाया है, जिसने प्रेम को नारी से अलग एवं उच्च स्थान दिया है। ठीक है, कहानी की कथावस्तु में जैनेन्द्र जी जो कि लेखक हैं, एक सुसंस्कारित युवती के उत्कृष्ट प्रेम की पराकाष्ठा को दर्शाया है, जिसने प्रेम को नारी से अलग एवं उच्च स्थान दिया है। उसके बाद लिखेंगे आप उद्देश्य। उद्देश्य में क्या लिखेंगे, dhruv yatra kahani ka uddeshya इसमें स्पष्ट किया गया है कि प्रेयसी जब स्त्री अथवा पत्नी बनने की कगार पर हो और वह प्रेमी की संतति धारणी हो, तब उसके प्रेम की विनय को नहीं ठुकराना चाहिए। मतलब प्रेयसी जब प्रेमिका स्त्री अथवा पत्नी जब बनने के कगार पर हो और वह प्रेमी की संतति धारणी मतलब संतान को धारण करने वाली हो, ठीक, तब उसके विवाह की विनय को नहीं ठुकराना चाहिए। तब अगर वह कहती है कि विवाह कर लो, तो उसके विवाह की विनय को नहीं ठुकराना चाहिए, जैसा कि राजा रिपुदमन ने किया था कि उसने कहा विवाह कर लो, लेकिन राजा रिपुदमन ने तब मना कर दिया था। उसके बाद में जो हुआ आपको पता होगा कि राजा रिपुदमन आत्महत्या कर लेता है। अन्यथा उसका परिणाम किसी भी रूप में अच्छा नहीं होगा, जैसा रिपुदमन के साथ वैसा हो सकता है, जैसा रिपुदमन के साथ हुआ वैसा हो सकता है। लेखक ने कहानी में कुमारी माता को न अपनाने के परिणाम की ओर इंगित किया है, साथ ही अतिप्रेरकता के परिणाम की ओर भी पाठकों का ध्यान आकर्षित किया है। ठीक है, निष्कर्ष रूप में यह कहा जा सकता है कि dhruv yatra एक सफल मनोवैज्ञानिक कहानी। ये निष्कर्ष आप जरूर लिखिएगा। तो आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, सबसे पहले लेखक, मुख्य पात्र, गौण पात्र, फिर कथावस्तु, उद्देश्य। तो आपको ये सीक्वेंस रखना है लिखने का, ना कि डायरेक्ट उद्देश्य आप लिखेंगे। ठीक है, तभी आपको पूरे नंबर मिल पाएंगे, वरना आपको पूरे नंबर नहीं मिल पाएंगे।
तो आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप class 12 के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगला जो हम टॉपिक वीडियो बनाएंगे, अगर आप इन वीडियो को देखना चाहते हैं लाइन से तो एक प्लेलिस्ट बनाई है मैंने class 12 की, वहाँ से आप सभी class 12 की वीडियो को देख सकते हैं। अगली वीडियो बनाएंगे हम पंचलाइट कहानी का उद्देश्य। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।